दोस्तों कभी कभी ना हमें आवश्यकता पड़ती है अपने नंबर का call forwarding कर दें। मतलब जैसे होता क्या है कि आ, हमारे नंबर पे मान लीजिए बार बार कॉल आ रहा है तो हम चाहते हैं अपने आ, मतलब नंबर की कॉल को ऐसे फॉरवर्ड कर दें कि फ़ोन स्विच ऑफ बताए, ऐसा हम लोग कुछ चाहते हैं, या फिर किसी दोस्त के नंबर पे कर देते हैं किसी भी रीजन से। तो call forwarding हम कैसे करते हैं, क्या प्रोसेस होता है, आइए आपको बताते हैं। Call forwarding अपने नंबर पे आप कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं, चाहे जियो हो, चाहे आपका यहाँ पे एयरटेल हो, चाहे वी आई हो, चाहे बी एस एन एल हो, हर एक सिम पे वर्किंग ट्रिक है, आप अपने कॉल को forwarding कर सकते हैं। दरअसल जब आप ज़्यादा बिजी हैं तो आप चाहें तो ऐसा forwarding करेंगे कि स्विच ऑफ बताएगा आपका फ़ोन, या बिजी बताएगा, या लगेगा ही नहीं, या नेटवर्क क्षेत्र से बाहर बताएगा, या फिर यदि आप चाहते हैं आपका फ़ोन स्विच ऑफ होने वाला है, घर पे छोड़ के जा रहे हैं, दूसरा फ़ोन अपने साथ लेके जा रहे हैं, तो उस पर फॉरवर्ड कर देंगे dusre number पे, तो उस पर कॉल आती रहेगी। तो ये सारा कुछ आप कैसे कर पाएंगे, क्या प्रोसेस है, यह सारी बातें डिटेल से इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो होगी काफ़ी शानदार। आइए सीखते हैं how to activate call forwarding on mobile, आइए आपको बताते हैं। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और हाँ दोस्तों, इस चैनल पर ना डेली के डेली ऐसे वैल्यूएबल कंटेंट हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं, तो वीडियो को भी लाइक करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। आइए आगे बढ़ चलते हैं।
दोस्तों यहाँ पे हम लाइव स्क्रीन पे हैं, आइए आपको बताते हैं ना कि call forwarding आप अपने mobile पे कैसे एक्टिवेट कर पाएंगे अपने सिम पे। तो इसके लिए सिंपल है, आपको करना क्या है, आपको अपने डायलर में जाना है। डायलर में दोस्तों जाने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है स्टार हैच सिक्स सेवन फिर स्टार, ठीक है। उसके बाद जिस वाले मोबाइल नंबर पे आप अपनी कॉल को मतलब फॉरवर्ड करना चाहते हैं वह मोबाइल नंबर यहाँ से आपको डाल देना है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने यहाँ से यह मोबाइल नंबर डाल दिया और उसके बाद हैच का सिंबल लगा के और आपको अपने डायलर से ना इस नंबर को डायल कर देना है। जैसे डायल करेंगे आपका call forwarding ना एक्टिवेट हो जाएगा विद इन टेन सेकेंड और आपको एक मैसेज मिल जाएगा। देख सकते हैं call forwarding activate है। अब हमारे नंबर पे कोई भी कॉल करेगा ना तो मुझे कॉल नहीं रिसीव होगी, वह जाएगा जिस नंबर जो मैंने डाल के call forwarding किया है। तो दोस्तों इस तरीके से ना आप अपने कॉल को forwarding कर सकते हैं, जो तरीका मैंने बताया। यदि आप इसको कुछ टाइम के बाद बंद करना चाहते हैं तो लिखना है हैच डबल जीरो टू हैच, यही लिख के ना आपको डायल कर देना है। जैसे डायल करेंगे तो आपका यहाँ पे ना जो call forwarding है यह डीएक्टिवेट भी हो जाएगा। तो कुछ सेकंड में आपको एक एसएमएस मिल जाएगा, देख सकते हैं call forwarding service has been disabled, ऐसा मैसेज आपको मिल जाएगा। तो आप जैसा कि देख सकते हैं दोनों तरीका मैंने बताया। उम्मीद करेंगे ना कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी, अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।